मित्रों, आदि पर्व के अंतर्गत अध्याय एक सौ सैंतीस में जब गुरु द्रोण ने गुरु दक्षिणा में द्रुपद को कैद करने के लिए कहा, तब उस समय दुर्योधन, कर्ण, यहाँ पे अच्छे से पढ़ लेना कर्ण लिखा हुआ है, ये वही सूतपुत्र कर्ण है, अब कर्ण भक्त बहाने बनाएंगे, इसलिए यहाँ पर अच्छे से देख लो, शकुनी भी है साथ में। तब दुर्योधन, कर्ण, शकुनी आदि सभी ने मिलकर द्रुपद पर आक्रमण कर दिया। कौरवों और अन्य राजकुमारों को अपने पराक्रम पर बहुत घमंड था, इसलिए पांडव युद्ध करने पहले नहीं गए थे। राजा द्रुपद अकेले ही सभी पर बाण वर्षा कर रहे थे, तो भी उनके भय के कारण कौरव उनके सामने न जा सके। तब द्रुपद ने दुशासन, विकर्ण, शकुनी, दुर्योधन और कर्ण को अपने बाणों द्वारा घायल कर दिया। द्रुपद ने अपने बाणों द्वारा कर्ण के अंगों को काट दिया। वह भयभीत होकर रथ से कूद गया और वहां से भगोड़े की तरह भाग गया, जो कि कर्ण हमेशा करता है। कौरवों के पराजित होकर भागने के बाद अर्जुन ने युधिष्ठिर को वही रोककर भीम, नकुल, सहदेव के साथ मिलकर पांचालों पर आक्रमण कर दिया। अर्जुन धनुष पर कब बाण रखते थे और कब छोड़ते थे, ये किसी को दिखाई नहीं देता था। पांडु नंदन अर्जुन ने अपने बाणों द्वारा वहां अंधकार फैला दिया। अर्जुन ने अपने बाणों द्वारा द्रुपद के धनुष को काटकर उसके सारथी और घोड़ों को मार दिया और द्रुपद के रथ पर कूदकर उसको काबू में कर लिया और द्रुपद को बंदी बनाकर गुरु द्रोण को उपहार के रूप में दे दिया।